नमस्कार, कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing well. और आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ उसके अंदर थोड़ी डीप थियरी है और ये मैं जूम में कर रहा हूँ, सो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, बट ओवरऑल आपको इंसाइट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। चलो पॉइंट पे चलते हैं। मेरे को जो डिस्कस करना है उसमें आपको मैं कुछ बहुत अच्छे इंसाइट्स दे रहा हूँ जिसकी वजह से आप डिस्कस कर पाओगे कि आपको आगे के टाइम में क्या करना है, मतलब रिटर्न बेस या तो ट्रेडिंग बेस क्या करना चाहिए। तो पहले हम देखेंगे किस किस इंडाइसेस ने अच्छे रिटर्न दिए हैं और कौन से इंडाइसेस अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। ठीक है, तो ये मैं सितंबर पंद्रह का डेटा दे रहा हूं आपको, थोड़ा सा बैक हो सकता है क्योंकि दो दिन पहले बनाया था तो अभी थोड़ा डिले होगा, डिले दिख सकता है थोड़ा सा दो दिन दो तीन दिन का, बट ओवरऑल आपको पता चल जाएगा किस सेक्टर ने अच्छा रिटर्न दिया है, किस सेक्टर ने खराब रिटर्न दिया है। ओवरऑल इंडाइसेस की बात करेंगे, सेक्टोरियल हम बाद में डिस्कस करेंगे किसमें अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो पॉइंट आपको डिस्कस करता हूँ, चलो स्क्रीन पे चलते हैं फटाफट और समझते हैं कि कहाँ पे क्या हुआ है। तो सबसे पहले चीज मैंने आप लोगों के लिए रखी हुई है कि ये कि ये रहा who delivered maximum returns F Y T D yearly returns, किसने अच्छे रिटर्न दिए हैं। तो सबसे पहला सेंसेक्स ने रिटर्न दी, uh, सबसे पहला क्या आता है सेंसेक्स जो हम हम देखते हैं, जिसकी वजह से हमें पता चलता है बाजार, इंडिया में बाजार का मतलब होता है सेंसेक्स। ठीक है, तो बाजार uh, ने क्या रिटर्न दिया है, फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न दिया है वाई टी डी बेसिस पे। दूसरा Nifty ने कितना रिटर्न दिया है, Nifty ने सिक्सटीन पॉइंट थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है। तो कहाँ से कहाँ तक पहुंचा है वो भी तो देखना जरूरी है ना भाई लोग। तो हमको अगर देखना है तो कहाँ से कहाँ तक पहुंचा है आप देख सकते हो। सेंसेक्स fifty eight thousand nine hundred ninety two से sixty seven thousand eight hundred thirty nine points तक पहुंचा है। Nifty sixteen percent return deliver किए हैं, seventeen thousand three hundred sixty percent seventeen thousand three hundred sixty से twenty thousand one hundred ninety two तक पहुंचा है। ठीक है, bse मिड कैप ने सबसे ज्यादा रिटर्न डिलीवर किया है इन दोनों ने। तो bse मिड कैप ने टू फोर सिक्स सिक्स से three two five zero five percentage percentage में thirty five point one percent और two four zero six six to three two five zero five तक ये पहुंचा है। स्मॉल कैप ने कितना रिटर्न डिलीवर किया, two six nine five seven to three seven eight two nine. तो ये सारे जो रिटर्न्स है इससे आपको क्या समझ में आ रहा है, <laughs> which segment had given you better return. तो मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा रिटर्न दिया है स्मॉल कैप का, जिसने जिस जिसको बहुत लोग अवॉइड कर रहे थे। उसके बाद मिड कैप ने रिटर्न दिया है, उसके बाद Nifty ने रिटर्न दिया है, उसके बाद सेंसेक्स ने रिटर्न दिया है। तो पॉइंट is that आपने अगर मिड कैप स्टॉक्स में पैसे डाले होते या स्मॉल कैप स्टॉक्स में डाले होते तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलते कंपैरेटिवली सेंसेक्स एंड Nifty. ठीक है, तो एक यहाँ पे एक चीज आपको बतानी है कि अगर आप इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करते हो तो आपके पास थोड़ा विजन हटके होना चाहिए, क्योंकि देखो पूरी दुनिया लार्ज कैप पे फोकस करती है, सबको पता है ये बहुत क्वालिटी स्टॉक्स है, इसमें कभी कुछ नहीं होने वाला है। बट अगर आपको पूरा ओवरऑल ग्रोथ समझ में आ रहा है market का, और जिन्होंने रिटर्न नहीं दिया है और अगर उन कंपनीज के फंडामेंटल अच्छे हो जाते हैं तो वहां पे लोग इन्वेस्ट क्यों नहीं करेंगे, उसका सवाल का जवाब आपके पास होना चाहिए। ठीक है, मान लो आपकी कोई कंपनी, आपने दो साल तक कुछ परफॉर्म नहीं किया, सडनली आपकी कंपनी ने परफॉर्मेंस देना चालू कर दिया है, सब आपकी कंपनी की तरफ आ रहे हैं, तो क्या होगा? It will go up, right? So point is that आपको थोड़ा विजनरी इन्वेस्टमेंट मॉडल बनाना पड़ेगा कि मैं क्या सोच सकता हूँ, मेरा रिस्क एपेटाइट कितना कम रख के मैं ज्यादा कमा सकता हूँ। तो अभी मान लो स्मॉल कैप में किसी ने फोकस ही नहीं किया था, बट फंडामेंटल्स कंपनी के धीरे धीरे इंप्रूव होने लगे, उसके बाद सबने वहाँ पे फोकस चालू कर दिया। तो पहले मिड कैप पे फोकस किया, फिर स्मॉल कैप पे फोकस किया। तो जो बड़े फंड मैनेजर होते हैं ना, तो इस टाइप के होते हैं। तो आप देखोगे जो भी म्यूचुअल फंड की स्कीम है, देखो मैं लिख देता हूँ, एम एफ की स्कीम्स है, एम एफ वाले जो हैं वो कौन से रिटर्न दिए होंगे, इसमें mid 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 cap and small cap funds ने अच्छे रिटर्न दिए होंगे, ठीक है। उसके बाद Nifty ने रिटर्न दिए होंगे, उसके बाद सेंसेक्स के वाले फंड्स ने रिटर्न दिए होंगे। तो लार्ज कैप फंड्स है उसके कंपैरेटिव रिटर्न कम होंगे, Nifty के रिटर्न उससे थोड़े ज्यादा है, bse मिड कैप के साथ थोड़े उससे थोड़ा ज्यादा है और स्मॉल कैप का उससे भी ज्यादा रिटर्न है। तो point is that one two three four, three two one four पे नहीं जाना है हमको, वन टू थ्री फोर पे जाना है। तो अगर ये फर्स्ट में ये आता है, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, तो इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है आपको? क्लियर क्लियर क्या समझ में आ रहा है बताइए आपको? As a mutual fund investor और एज अ गुड इन्वेस्टर आपको कहाँ पे फोकस करना चाहिए अगर थोड़ा भी डाउन ट्रेंड आता है तो, ठीक है। तो <laughs> अगर आप स्मार्ट हो तो आप क्या समझोगे पता है, यहाँ पे एक मान लो आपके पास लाख रुपए है तो आपका प्रपोर्शन कैसा होना चाहिए इन्वेस्टमेंट का, ट्वेंटी फाइव अभी अभी के टाइम पे आपको स्मॉल कैप मिड कैप में से एग्जिट मारने के बाद आपको एम एफ में से एग्जिट मारना है और फंड कहाँ पे फोकस करना है अभी वो देखो, क्योंकि market ने एक अच्छा रिटर्न दे दिया है, ठीक है। अभी तक आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, that is point कि आप बने रहो, कोई इशू नहीं है। एग्जिट मारना है स्मॉल और मिड कैप में से, स्मॉल एंड मिड कैप में से, और आपका फंड कहाँ पे शिफ्ट करना है, ठीक है। आपको फंड शिफ्ट करना है, ध्यान से सुनना, आपको फंड शिफ्ट कहाँ पे करना है, आपको फंड शिफ्ट करना है ई टी एफ पे। ई टी एफ पे हर महीने निकाल के थोड़ा थोड़ा डालते रहो। कहाँ पे मैं बता रहा हूँ, Nifty I T, Nifty ऑटो और <laughs> P S U, P S U bank बीस पे आपको यहाँ पे आपका फंड शिफ्ट कर देना, ठीक है। और अगर आप म्यूचुअल फंड में बने रहना चाहते हो इसके बाद भी तो मुझे कोई इशू नहीं। पॉइंट है कि आपको समझना है कि एक्टिवली इन्वेस्ट रहना है कि पैसिवली इन्वेस्ट रहना है। मेरे लिए ई टी एफ एक पैसिवली इन्वेस्टमेंट फंड है, तो अगर आप उसमें पैसे डालते हो तो आपको अच्छे return over a period of time मिल जाएंगे। बट यहाँ पे थोड़ा अंडरस्टैंडिंग ऐसा रखो कि मेरे को पैसे ही कमाने हैं, चाहे वो म्यूचुअल फंड से कमाओ या ई टी एफ से कमाओ, क्या ही फर्क पड़ने वाला है, कोई फर्क पड़ने वाला। तो पॉइंट है कि आपको जो समझ में आ रहा है ना, कभी कभी प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि it's now it's high time. तो आपको म्यूचुअल फंड में अगर मिड कैप स्मॉल कैप में रिटर्न मिले हैं अच्छे खासे तो आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। और अभी आपका लाख रुपए का प्रपोर्शन कैसा रखना है मैं वहां पे आ जाता हूँ। तो मान लो आपके पास लाख है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको डालना है किसमें, मिड कैप में डालना है, स्मॉल कैप में नहीं डालना है। स्मॉल कैप से अभी थोड़े टाइम के लिए एग्जिट हो जाओ, ठीक है। तो आपको ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव अभी आपको ट्वेंटी फाइव कहाँ पे डालना है वो बताता हूँ, मिड कैप में नहीं, आपको यहाँ पे यहाँ पे एक काम करो, आप यहाँ पे फोर्टी परसेंट कर दो, ठीक है। बाकी का सब जगह ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फोर्टी में से अभी रह गया कितना, फिफ्टीन फिफ्टीन परसेंट डालना है आपको स्मॉल कैप, उसके बाद डालना है मिड कैप। मिड कैप में तो डाल दिया आपने, अभी डालना है लार्ज कैप, यहाँ पे जस्ट मिनट, फिफ्टीन परसेंट डालना है आपको Nifty ई टी एफ में, और फिफ्टीन परसेंट डालना है आपको सेंसेक्स ई टी एफ में, और डालना है फिफ्टीन परसेंट डालना है आपको पी एस यू बैंक बीस, ठीक है। ठीक, ये आपका एक प्रोपोर्शनेट इन्वेस्टमेंट होना चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी आपकी इच्छा है, आपको जो करना है करो, बट मैंने मेरा पॉइंट ऑफ व्यू दिया, उसके पीछे का लॉजिक बहुत बड़ा है। बट अगर आपको समझ में आ रहा है तो आपको ये करना चाहिए, क्योंकि देखो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना कोई बुरी बात नहीं है, बहुत ही सही है। अगर आपका विजन पंद्रह बीस तीस सालों का है तो कोई इशू नहीं है, बट अगर आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे तो वैसे इन्वेस्टमेंट का तो फायदा ही क्या है, कोई फायदा नहीं है ना। आपको जगलिंग आना चाहिए। जगलिंग मतलब कौन से टाइम पे एग्जिट मारना है, कौन से टाइम पे एंट्री लेनी है। It is not that much easy, but आपको करना पड़ेगा, क्योंकि देखो अगर आपके पास नॉलेज नहीं है और आप हमेशा दूसरों के ज्ञान से काम चला रहे हो तो कभी ना कभी तो आपको किसी से सवाल पूछना पड़ेगा ना कि क्यों इतने रिटर्न्स नहीं मिल रहे हैं। तो मान लो जिन्होंने लार्ज कैप में फंड लार्ज कैप में पैसे डाले हैं, उनके लिए तो ये बहुत बुरी खबर है, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं, तो आपको ये समझना है कि मुझे पैसे डाल के रिटर्न निकालना कहाँ से। तो ओवरऑल मैंने आपको सब कुछ बता दिया, जो भी आपको समझ में आ रहा है वो समझना, नहीं समझ में आ रहा है तो और ज्यादा समझने की कोशिश करना मैंने ऐसा बोला क्यों है, because आपको अभी और एक चीज दिखाता हूँ, you will be surprise to see. कहाँ गया, I have just marked one very good thing somewhere, आपको बता रहा हूँ, देखो जस्ट मिनट जस्ट मिनट, आपको समझ में आएगा मैं ये सब क्यों बोल रहा हूँ। जस्ट मिनट, कहाँ गया कहाँ गया, जस्ट मिनट, एक मिनट, हाँ ये रहा। मैंने यहाँ पे देखो कुछ बनाया हुआ था अभी, पीएसयू बैंक बीज ने over a period of time कितना रिटर्न दिया है। अगर आपको अजीब लग रहा होगा बट ये देखो दो सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न दिया है पिछले कितने सालों में। आप जस्ट जस्ट इमेजिन करो, एक साल का उसका रिटर्न है छियासठ परसेंट, तीन साल का रिटर्न है दो सौ अस्सी परसेंट का, और Nifty का रिटर्न सेवन कितना है, फाइव थ्री ईयर का सेवेंटी फाइव परसेंट, एक साल का चौदह टका, और ये एक साल का फोर्टीन परसेंट, और Nifty I T का एक साल का ट्वेंटी फोर परसेंट है। तो अब मैं आपको क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, आपको समझ में आ रहा होगा अभी, ठीक है। तो point is that range shift is very important, है ना। तो आपको यहाँ से कहाँ शिफ्ट करना है वो आप डिसाइड कर लो, ठीक है। मैंने तो जो होना था मैंने आपको बता दिया, और आपका अंडरस्टैंडिंग थोड़ा क्लियर रखना है इसको लेके। मैं जो भी समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, आप पैसिव से Active से पैसिव मोड पे आ जाओ, और उसमें पैसे भी अच्छे मिलते हैं, तो दिक्कत कहाँ पे, ठीक है। So that's all for the day. अगर आपको ये मेरे इंसाइट्स अच्छे लगे हों तो जरा लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना, और बुरा लगा हो तो सॉरी, है ना। Thank you very much, bye bye.